Hello everyone, welcome to my YouTube channel Special Academy. आप सभी का हमारे इस चैनल पर स्वागत है। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि हम एच पी जी के यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं और जो भी हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखिए, पिछली वीडियो में क्या हुआ था कि जो हमारी वीडियो है वो बीच में ही रुक गई थी, तो आज हम वो क्वेश्चन फिर से रिपीट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का पहला प्रश्न। तो देखिए, पहला प्रश्न है हमारे पास, किस व्यक्ति को प्रदेश का प्रथम डिप्टी चीफ कमिश्नर बनाया गया था? तो देखिए, ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं और हमारा जो यहाँ पर सही आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर बी, पेंड्रल मून को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, हिमाचल प्रदेश के अस्तित्व में आने पर प्रदेश का प्रथम चीफ कमिश्नर पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस में किसे बनाया गया था? तो देखिए, ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं और इसका सही जो आंसर आएगा वो आएगा option number A, Shri N C Mehta यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश ने तेईस मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस में किस रियासत को सम्मिलित किया गया था? तो देखिए, ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं बिलासपुर, धीमी, सुजानपुर या फिर सिरमौर। तो इसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, सिरमौर। देखिए, सिरमौर के बारे में थोड़ा सा हम आपको जानकारी दे दें कि जो सिरमौर राज्य की जो स्थापना है वो राजा रसालू के द्वारा की गई थी। और देखिए, राज्य सरकार ने धौला कुआं में क्या किया है, खाद्य प्रसंस्करण इकाई शुरू की है और एच पी एम सी की जो फल प्रसंस्करण इकाइयां हैं वो राजगढ़ और बागधन में है। और देखिए, सिरमौर का जो पहला बैंक है वो क्या है, नाहन नेशनल बैंक था, जो अठारह सौ तिरानवे में शुरू हुआ था और उन्नीस सौ चौवालीस में इसे बैंक ऑफ सिरमौर का नाम दिया गया। देखिए, उन्नीस सौ पचपन में इसे हिमाचल प्रदेश राज्य सहकारी बैंक लिमिटेड में इसको शामिल कर लिया गया है। देखिए, मेले यहाँ पर कौन कौन से लगते हैं सिरमौर में, तो एक तो ब्यास मेला लगता है, गांधी मेला लगता है और नागनौना मेला यहाँ पर लगता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, सन एक हज़ार नौ ईस्वी में जिस समय महमूद गजनवी ने नगरकोट पर आक्रमण किया उस समय वहाँ का शासक कौन था? तो देखिए, ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं और इसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी, जगदीश चंद। ऑप्शन यहाँ पर डी सही हो जाएगा। देखिए, एक हज़ार एक में महमूद गजनवी ने भारत पर आक्रमण किया था और एक हज़ार नौ में अपने चौथे अभियान में सिंधु नदी के तट पर आनंदपाल को हरा करके पंजाब की तरफ बढ़ा था। और देखिए, नगरकोट पर कब्जा उसने कर लिया था और महमूद के आक्रमण के समय कांगड़ा का राजा जगदीश चंद था और नगरकोट महमूद की सेना के अधीन एक हज़ार तैंतालीस ईस्वी तक रहा था। और इसमें क्या हुआ, दिल्ली के राजा तोमर ने महमूद का जो पोता था मुद्दू, उसको हरा करके किले को आज़ाद करवाया था। तो ये थी इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी। बढ़ते हैं अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट है, कांगड़ा के राजा विधि चंद ने सभी पहाड़ी शासकों का संघ बना करके अकबर के विरुद्ध कब युद्ध किया था? तो देखिए ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं और इसका सही जो आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी, पंद्रह सौ अट्ठासी से पंद्रह सौ नवासी। नवासी यहाँ पर होगा, यहाँ पर अस्सी लिखा लिखा हुआ है, नवासी आएगा यहाँ पर, पंद्रह सौ अट्ठासी से पंद्रह सौ नवासी। ये ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही आ जाएगा। देखिए जो उसने क्या किया था, पंद्रह सौ अट्ठासी से नवासी में गुप्त रूप से जम्मू और कांगड़ा राज्यों के साथ मिलकर एक महासंघ बनाया था तथा मुगलों के विरुद्ध जंग छेड़ दी, परंतु उन्हें जैन खान कोका ने क्या किया, हरा दिया और सभी जो तेरह पहाड़ी प्रमुख हैं उन्होंने आत्मसमर्पण कर दिया और बाद में पूरे सम्मान के साथ उन्हें उनके क्षेत्र लौटा दिए। और देखिए जहांगीर ने सोलह सौ पाँच में दिल्ली का सिंहासन संभाला था और जब त्रिलोकचंद ने भी क्या किया था, सोलह सौ पाँच में ही कांगड़ा का वो शासक बना था। कह, कहा जाता है कि जब त्रिलोकचंद मुगल दरबार में बचपन थे बचपन से था और उसके पास एक तोता था, लेकिन क्या हुआ, जहांगीर ने उस तोते को मांगा लेकिन त्रिलोकचंद ने मना कर दिया और तभी से क्या हुआ, उन दोनों के बीच में शत्रुता पैदा हो गई। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है हमारे पास, तेरहवीं शताब्दी में सुल्ताना रजिया बेगम के विद्रोही सरदार मोहम्मद जुनैदी ने हिमाचल के किस राज्य में शरण ली थी? तो देखिए किस राज्य में शरण ली थी, तो सिरमौर राज्य में उसने शरण ली थी। और सिरमौर जिले के इतिहास का जो मुख्य स्रोत है वो कंवर रजौर सिंह द्वारा जो लिखित किताब है वो तारीख है रियासत सिरमौर है और इसी से सिरमौर जिले की जानकारी मिलती है। तो देखिए सिरमौर की जो स्थापना है वो जैसलमेर के राजा रसालू ने की थी। जैसलमेर का जो राजा है उसके द्वारा ये की गई थी और उसके एक पूर्वज का नाम क्या था, सिरमौर था, इसलिए वहाँ का नाम क्या रखा गया, सिरमौर रखा गया। और यहाँ के जो वास्तविक निवासी हैं उनको कुनिंद कहा जाता है। कुनिंद कहा जाता था पहले, लेकिन अब क्या कहा जाता है, कनैत उनको कहा जाता है। देखिए एक राजा हुए हैं यहाँ सिरमौर में, उनका नाम है उदित प्रकाश। उदित प्रकाश ने क्या किया है कि राजधानी को राजवंश से कालसी को स्थानांतरित कर दिया है, राजवंश से कालसी। और एक राजा हुए हैं राजा ब्रह्म प्रकाश, उन्होंने क्या किया है, राजधानी किसको बनाया है, तो कोट देवलत को राजधानी बनाया है। एक और राजा हुए हैं बुद्धि प्रकाश, तो बुद्धि प्रकाश ने क्या किया है, राजपुर को अपनी राजधानी बनाया है। आपने तीन नाम याद रखने हैं, एक तो राजा उदित प्रकाश, उन्होंने राजवंश से कालसी राजधानी को स्थानांतरित किया है। ब्रह्म प्रकाश ने किसको बनाया, कोट देवलत को, और बुद्धि प्रकाश ने किसको बनाया, तो राजपुर को अपनी राजधानी बनाया है। देखिए एक और राजा हुआ है राजा अमर प्रकाश, क्या नाम है, अमर प्रकाश नाम है।
उन्होंने क्या किया है, देखिए ब्रिटिश सरकार ने प्रथम विश्व युद्ध के दौरान उसकी मूल्यवान सेवाओं के लिए उसे के सी एस I क्या दिया है, के सी एस I का जो खिताब है वो उसको दिया है। और उन्नीस सौ अठारह में उसे अंग्रेजों द्वारा महाराजा का खिताब भी दिया गया। उसने महिमा लाइब्रेरी का उद्घाटन भी किया है और नाहन से काला आम तक जो सड़क है उसको पक्का करवाया है। ठीक है, और तेरह अगस्त उन्नीस सौ तैंतीस को उसकी मृत्यु वियना में हो गई। ये उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी थी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है हमारे पास, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस चीनी यात्री के लेखों से हिमाचल के कांगड़ा, कुल्लू, लाहौल आदि जिलों के जनजीवन की जानकारी मिलती है? तो देखिए ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं और इसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा, हेनसांग। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है, किस मुगल शासक के समय में फ्रांसीसी यात्री वर्नियर हिमाचल प्रदेश में आया था? तो देखिए ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं औरंगजेब, जहांगीर, हुमायूं या फिर अकबर। तो इसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए, औरंगजेब। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, हिमाचल में प्राचीन कुल्लू राज्य की स्थापना विहंग मणिपाल द्वारा कब की गई थी? तो देखिए कब की गई थी, पंद्रह सौ ईस्वी में। ऑप्शन यहाँ पर सी सही हो जाएगा। पंद्रह सौ ईस्वी में क्या हुआ है, विहंग मणिपाल द्वारा कुल्लू राज्य की स्थापना की गई थी। देखिए जो कर्नल है ए पी एफ हारकोर्ट ने अपनी किताब कुल्लू लाहौल और स्पीति में कुल्लू के इतिहास के बारे में लिखा है और प्राचीन काल में कुल्लू पर सात वजीरी शासन करते थे। कितने वजीरी शासन करते थे? तो सात वजीरी शासन करते थे। तो वो सात वजीरी कौन कौन से थे? एक तो था वजीरी परोल, वजीरी रूपी, वजीरी लाग, वजीरी सराज, वजीरी लागसरी, वजीरी लाहुल और वजीरी बंगाहल। ये थे सात परोल। और कुल्लू के जो संस्थापक है वो है विहंग मणिपाल, जो प्रयाग इलाहाबाद से आया था और उसके पास रानी पुरोहित उदयराम और उसका पुत्र पचपाल भी थे। विहंग मणिपाल की मृत्यु के बाद उसके पुत्र जो पचपाल जी हैं उन्होंने उसकी गद्दी संभाली। उसने राणाओं और ठाकुरों को जीत करके अपनी रियासत संगठित की। एक राजा हुए हैं यहाँ पर कुल्लू में विशाल पाल। तो देखिए विशाल पाल के राज तक कुल्लू की राजधानी नास्त थी, जिसका जो दूसरा नाम था वो था जगत सुख। एक राजा हुए हैं विशुद्ध पाल, उन्होंने क्या किया है, इसने राजधानी नास्त से नगर को स्थानांतरित की है। एक और राजा हुए हैं जगत सिंह, उन्होंने क्या किया है, राजधानी नगर से सुल्तानपुर सोलह सौ साठ में स्थानांतरित की है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट है हमारे पास, कांगड़ा पुस्तकालय पर अधिकार कर सभी पुस्तकों का फारसी में अनुवाद निम्नलिखित में से किस शासक ने करवाया था? तो देखिए ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं हुमायूं, फिरोज शाह तुगलक, आदिल शाह या फिर मोहम्मद तुगलक। तो इसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पर फिरोज शाह तुगलक यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स ये थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपको वीडियो कैसी लगी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.